वेलकम दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel ITI tuition में। दोस्तों आज की डेट में जो एग्ज़ाम हुआ है BARC का, इसमें जो है कौन-कौन से क्वेश्चन आज के डेट में पूछे गए हैं फर्स्ट पाली में, आज की वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो को जो है आप सभी पूरा ज़रूर देखिएगा अगर आप सभी का आने वाले दिनों में एग्ज़ाम होने वाला है तो। तो यहाँ पर बात करेंगे पार्ट वन की, जिसमें नॉन टेक्निकल के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर देखिए पहला क्वेश्चन है, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह जो है ये कहाँ पर स्थित है? हिंद महासागर में, अरब सागर में, लाल सागर में या बंगाल की खाड़ी में? तो इसका जो राइट आंसर था ऑप्शन नंबर डी था, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह जो है ये बंगाल की खाड़ी में स्थित है। दूसरा क्वेश्चन था, जैसे जैसे हम आवर्त सारणी के किसी समूह में नीचे जाते हैं तो उसकी इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रॉन बंधुता क्या होती है? घट जाती है, बढ़ जाती है, समान रहती है या पहले बढ़ती है? यहाँ पर टाइपिंग मिस्टेक हो गया, पहले बढ़ती है और फिर घट जाती है। तो करेक्ट आंसर इसका है ऑप्शन सी, ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट आंसर है। इसकी इलेक्ट्रॉनिक बंधुता जो है ये क्या हो जाती है, घट जाती है। ये ऑप्शन राइट आंसर था। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर देखिए तीसरा है, संतोष ट्रॉफी का संबंध जो है किस खेल से संबंधित है? हॉकी, फुटबॉल, क्रिकेट या बैडमिंटन? तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, ये जो है फुटबॉल से संबंधित होती है। चौथा क्वेश्चन पूछा गया है, निम्नलिखित गैसों में से किसकी वजह से जो है चूने का पानी जो है दुधिया हो जाता है? किस गैस की वजह से जो है चूने का पानी दुधिया हो जाता है? हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड या ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड दोनों। तो करेक्ट आंसर इसका है ऑप्शन सी। क्वेश्चन नंबर देखिए पांचवा पूछा गया है, कौन टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय में सौ विकेट लेने वाली पहली भारतीय महिला क्रिकेटर बन गई हैं? तो यहाँ पर ऑप्शन थे दीप्ति शर्मा, राजेश्वरी गायकवाड़, राधा यादव या झूलन गोस्वामी। तो इसका करेक्ट आंसर था option number A Deepti Sharma. Question number छठा पूछा गया है, सीता माता वन्य जीव अभ्यारण्य जो है ये कहाँ पर है? ऑप्शन थे राजस्थान, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश या केरल। तो करेक्ट आंसर इसका था ऑप्शन नंबर ए, सीता माता वन्य जीव अभ्यारण्य जो है राजस्थान के प्रतापगढ़ जिले में स्थित है। तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए।
अगला देखिए क्वेश्चन नंबर सातवां, भारतीय स्वशासन का जनक किसे कहा जाता है? तो यहाँ पर भारतीय स्वशासन का जनक जो है लॉर्ड रिपन को कहते हैं। ये ऑप्शन राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर आठवां है, कौन से संविधान संशोधन में दिल्ली को भारत की राजधानी घोषित किया गया था? तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, उनहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा जो है भारत, जो कि उन्नीस सौ इक्यानवे में हुआ था। तो यहाँ पर जो है डी ऑप्शन राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर देखिए नौवां है, अगर पृथ्वी पर कोई वायुमंडल नहीं होता है तो आकाश जो है कैसा दिखाई देगा? तो ये आकाश जो है कैसा दिखाई देगा? काला दिखाई देगा। डी ऑप्शन इसका राइट आंसर था। क्वेश्चन नंबर दसवां है, प्रकाश हवा की तुलना में कांच में धीमी गति से गमन करता है, क्यों? तो यहाँ पर जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए है, हवा का अपवर्त अपवर्तनांक जो है कांच की तुलना में क्या होता है? कम होता है। तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन देखिए ग्यारह नंबर, भारत में परमाणु विस्फोट उपकरणों का परीक्षण जो है कहाँ किया जाता है? तो देखिए भारत में जो परमाणु विस्फोट का परीक्षण होता है, पहला परमाणु बम का जो परीक्षण किया गया था ये कहाँ पर किया गया था? राजस्थान के पोखरण में किया गया था। राजस्थान के पोखरण में जो है ज़्यादातर परमाणु विस्फोटक उपकरण का ये जो है परीक्षण यहाँ पर किया जाता है। डी ऑप्शन राइट आंसर है। अगला देखिए बारह नंबर, किस ग्रह को सुबह का तारा या शाम का तारा कहते हैं? तो किसको कहते हैं? शुक्र ग्रह को कहते हैं। तो सी ऑप्शन राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर तेरह, सूर्य और तारे उनमें डैश की उपस्थिति की वजह से जो है चमकते हैं। किसकी वजह से जो है सूर्य और तारे चमकते हैं? गैस, प्रकाश ऊर्जा, विद्युत या प्लाज्मा। तो करेक्ट आंसर है प्लाज्मा के कारण जो है सूर्य और तारे जो है चमकते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह है, सबसे हल्की धातु कौन सी है? तो सबसे हल्की धातु कौन सी है? लिथियम है। और सबसे भारी जो धातु है ओस्मियम जो है सबसे भारी धातु होती है और सबसे हल्की लिथियम। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह मैथ का है, इसको सॉल्व करेंगे। जीरो पॉइंट जीरो फाइव को हम क्या लिख सकते हैं? पाँच बट्टे क्या लिख सकते हैं? सौ लिख सकते हैं। इसको जो है एक बट्टे क्या लिख सकते हैं? यहाँ पर हंड्रेड लिख सकते हैं।
तो पाँच बटे किसको क्या लिख सकते हैं, यहाँ पर सौ गुणे सौ करेंगे एक हज़ार आएगा, तो दशमलव zero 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 five यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए सोलह नंबर, वॉशिंग मशीन का कार्य सिद्धांत है। वॉशिंग मशीन जो है किस कार्य सिद्धांत पर काम करती है? उपकेंद्रण, अपोहन, अपकेंद्रण या विसरण। तो वॉशिंग मशीन जो है अपकेंद्रण के सिद्धांत पर काम करती है, यानी कि सी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। सत्रह नंबर है, बादल किस कारण से वायुमंडल में तैरते हैं? निम्न तापमान के कारण, निम्न श्यानता के कारण, निम्न घनत्व के कारण, निम्न दाब के कारण। तो बादल जो है निम्न घनत्व के कारण यहाँ पर तैरते हैं। सी ऑप्शन राइट आंसर है। अगला है, भारत के राष्ट्रपति कितने राज्य कितने जो है राज्यसभा में सदस्य को मनोनीत करते हैं? तो राज्यसभा में कितने सदस्य मनोनीत करते हैं? बारह सदस्य, और लोकसभा में दो सदस्य। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर उन्नीस, ये अकेले एक कार्य को बीस दिन में कर सकता है। देखिए ये अकेले किसी कार्य को बीस दिन में, बी जो है तीस दिन में, टोटल एलसीएम लेंगे, टोटल कार्य आ जाएगा साठ एलसीएम हो जाएगा, और इसकी क्षमता निकालेंगे तीन आ जाएगा, इसकी क्षमता निकालेंगे दो आ जाएगा। अगर दोनों साथ में काम करें तो दोनों साथ में काम करेंगे, एक दिन में पाँच काम करेंगे, तो इसके आधे काम को करना है, यानी कि तीस काम को करना है, तो कितने दिन में करेंगे? छः दिन में करेंगे। करेक्ट आंसर हो जाएगा छः दिन। क्वेश्चन नंबर बीस है, जल की अस्थायी कठोरता जो है किसके कारण मौजूद होती है? कैल्शियम और मैग्नीशियम बाइकार्बोनेट के कारण, कैल्शियम मैग्नीशियम सल्फेट के कारण, कैल्शियम मैग्नीशियम नाइट्रेट के कारण, या इनमें से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर इसका है ऑप्शन नंबर ई। तो ये थे आज के क्वेश्चन जो कि आज के डेट में पूछे गए थे। उम्मीद है आप सभी ने पूरा वीडियो देखा होगा। जैसे ही भी और भी क्वेश्चन आएंगे आप सभी के लिए अपलोड कर दिए जाएंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching this video.